ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। Goswamy Tulasidas जी द्वारा रचित Sri Ram Charit Manas के अरण्यकांड से संबंधित आज मैं और एक पद की व्याख्या अब मैं करने जा रहा हूँ। अब रावण सीता जी को आकाश मार्ग में ले जाते वक्त क्या क्या हुआ, सबसे पहले पद पद के साथ साथ पद की व्याख्या भी देखेंगे। हा जग एक भीर रघुराया, केहि अपराध बिसारेहु धाया। आरति हरन सरन सुखदायक, हा रघुकुल सरोज दिन नायक। हा लक्ष्मण तुम्हार नहीं दोसा, सो फल पायउ किन्हेउ रोसा। विविध विलाप करति वैदेही, भूरि कृपा प्रभु दूरि सनेही। विपति मोरि को प्रभु ही सुनावा, पुरोडास चह रासभ खावा। सीता कई विलाप सुनि भारी, भय चराचर जीव दुखारी। गीधराज सुनि आरत भानी, रघुकुल तिलक नारी पहिचानी। अधम निसाचर लीन्हे जाई, जिमि मलेच बस कपिला घाई। सीते पुत्री करसि जनि त्रासा, करिहउँ जातु धान कर नासा। धावा क्रोधवंत खग कैसे, चोटई पबि परबत कहूँ जैसे। रे रे दुष्ट ठाड़ किन होही, निर्भय चलेसि न जाने ही मोही। आवत देखी कृतांत समाना, फिर दस कंदर कर अनुमाना। कि मैनाक की खगपति होई, मम बल जान सहित पति सोई। जाना झर झरट जटायु यहा, मम कर तीरद चांडी देहा। सुनत गीध क्रोधातुर धावा, कह सुनु रावण मोर सिखावा। तज जानकी कुशल गृह जाहू, नाही ता अस होई बहु बाहू। राम रोष पावक अति घोरा, होई सकल सलभ कुल तोरा। उतरु न देत दसानन जोधा, तब ही गीध धावा करि क्रोधा। दरि कच बिरत कीन्ही महि गिरा, सीता ही राखी गीध पुनि फिरा। चोचन मारि विधारे देही, दंड एक एक भय मूर्छा तेही। तब सक्रोध निशाचर किसी आना। काढ़ेसी परम कराल कृपाना। काटेसी पंख परा खग धरनी। सुमिरी राम करि अद्भुत करनी। सीता ही जान चढ़ाई बहोरी। चला उताइल त्रास न थोरी। करति बिलाप जाति नभ सीता। ब्याद बिबस जन मृग सभीता। गिरी पर भैटे कपिन्ह निहारी। कही हरि नाम दीन्हि पट डारी। यह विधि सीता ही सो लई गयऊ। बन अशोक मह राखत भयऊ। हारी पराखल बहु विधि भय अरु प्रीति दिखाई। तब अशोक पादप तर राकिस जतन कराई। जेहि विधि कपट कुरंग संग धाई। चले श्री राम सो छवि सीता राखी उर रटति रहति हरिनाम। देखिए अब लेके जा रहा है तो अब क्या हुआ? हा जग एक वीर रघुराया, के ही अपराध बिसारे हुदाया। आरति हरन सरन सुखदायक, हा रघुकुल सरोज दिन नायक। देखिए अब सीता जी विलाप कर रहे थे, हा जगत के अद्वितीय वीर प्रभु श्री रामचंद्र जी, आपने किस अपराध से मुझ पर दया बुला दी, आप क्यों मुझको भूल गए हैं? हे दुखों को हरने वाले हैं, शरणागतों को सुख देने वाले हैं, हाँ <clears throat> रघुकुल रूपी कमल के सूर्य हैं आप। हाँ लक्ष्मण तुम्हारा नहीं दोषा, सो फल पायम किन्हे वो रोसा। विविध विलाप करति वैदेही, भूरी कृपा प्रभु धूरी सने। हाँ लक्ष्मण तुम्हारा तो कोई दोष नहीं है, मैंने क्रोध किया, अब उसका फल पाया। श्री जानकी जी बहुत प्रकार से अब विलाप कर रहे कि हाय प्रभु की कृपा तो बहुत है, परंतु वे स्नेही प्रभु बहुत दूर रह गए हैं। विपत्ति मोरी को प्रभु ही सुनावा, परो पुरा पुरोढास चहरा सब खावा। सीता कई विलाप सुन भारी, भये चराचर जीव दुखारी। देखिए अब प्रभु को मेरी यह विपत्ति कौन सुनावे।
यज्ञ के अन्न को गधा खाना चाहता है। सीता जी का भारी विलाप सुनकर जड़ चेतन सभी जीव दुखी हो गए हैं। गीध राज सुनि आरत भानी, रघुकुल तिलक नारी पहचानी। अदम निसाचर लीन्हे झाई, जिमि मलेच बस कपिला घाई। देखिए, गृध्रराज जटायु ने सीता जी की दुख भरी वाणी सुनकर पहचान लिया है कि ये रघुकुल तिलक प्रभु श्री रामचंद्र जी की धर्मपत्नी है। अब उसने देखा कि नीच राक्षस इनको लेके जा रहे हैं, तो ऐसे देखिए कपिला गाय म्लेच्छ के पाले पड़ गई हो। सीते पुत्री करस जन त्रासा, करिहूँ जात दान कर नासा। धावा क्रोधवंत खग कैसे, चोटई पबि पर्वत कहूँ जैसे। वो बोला, हे सीते पुत्री, भय मत करना। क्यों भय, क्या डरने की कोई जरूरत नहीं, मैं इस राक्षस का नाश करूंगा। ये कहते हुए वो पक्षी क्रोध में भरकर कैसे दौड़ा जैसे पर्वत की ओर वज्र छूटता हो। रे रे दुष्ट ठाड़ किन होई, निर्भय चले से न जाने ही मोही। आवत देख कृतांत समाना, फिर दस कंदर कर अनुमान। देखिए उसे ऐसे ललकार कर कह रहे कि रे रे दुष्ट, खड़ा क्यों नहीं होता, आओ, रुको। निडर होकर चल दिया, मुझे तूने नहीं जाना। उसको यमराज के समान आता हुआ देखकर रावण घूमकर मन में अनुमान करने लगा, अरे यार मुझको कौन रोकने वाले आ रहे हैं कि मैनाक की खगपति होई, मम बल जान सहित पति सोई। जाना जरट जटायु रहायः, मम कर तीरद चांडी ही देहा। अरे यह तो कोई मैनाक पर्वत है क्या, या पक्षियों का स्वामी गरुड़। लेकिन गरुड़ का नाम सुनते ही उस पर भी व्यंग्य कर रहे हैं कि पर्व तो अपने स्वामी विष्णु सहित मेरे बल को जानता है, तो यहाँ कैसे आते हैं। कुछ पास आने के बाद रावण ने पहचान लिया है, अरे यह तो बूढ़ा जटायु है। अब देखिए वो कहते मम कर तीर्थ चांड ही देह, मतलब ये मेरे हाथ रूपी तीर्थ में अब शरीर छोड़ेगा। सुनत गीध क्रोधातुर धावा, कह सुन रावण मोर सिखावा। तजी जानकी ही कुशल गृह जाहो, नाहिता अस होई बहु बाहो। ये सुनते ही गीध जटायु बहुत क्रोध में भरकर बड़े वेग से दौड़ा और बोला, हे रावण, मेरी सिखावन सुन, माता जानकी जी को छोड़कर कुशलतापूर्वक अपने घर चला जा, नहीं तो हे बहुत भुजाओं वाले ऐसा होगा कि अब आगे क्या होगा। राम रोष पावक अति घोरा, होई ही सकल सलभ कुल तोरा, उतरू न देत दसानन जोधा, तब ही गीद धावा करि क्रोधा। प्रभु श्री रामचंद्र जी के क्रोध रूपी अत्यंत भयानक अग्नि में तेरा सारा वंश पतंगा मतलब पतंगा मतलब पतंग के जैसे भस्म हो जाएगा। योद्धा रावण कुछ उत्तर नहीं देता। तब गिद्ध क्रोध करके जटायु ऐसे दौड़ा है, धरि कच बेरत कीन ही मही गिरा, सीता ही राख गीद पुनि फिरा, चोचन मारि विदारेस देही, दंड एक एक बै मुरझाते ही। देखिए रावण को भाल पकड़कर उसे रथ के नीचे उतार लाया और रावण पृथ्वी पर गिर पड़ा। जटायु सीता जी को एक बार बैठाकर फिर लौटा और चोंचों चोंचों से ऐसे मार मार कर रावण के शरीर को इतना विदीर्ण कर डाला, इससे उसे एक घड़ी के लिए मूर्छा हो गई। तब सक्रोध निश्चर किसियाना, कढ़े से परम कराल कृपाना, कठे से फंक परा खगदरनी, सुमिर राम करी अद्भुत करनी। तब किसी आए हुए रावण ने बहुत गुस्से में आकर अत्यंत भयानक कटार निकाली और उससे जटायु के पंख काट डाले। अब जटायु प्रभु श्री रामचंद्र जी की अद्भुत लीला का स्मरण करके करके पृथ्वी पर गिर पड़ा। सीता ही जान चढ़ाई बहोरी, चला उताइल त्रास न थोरी, करत बिलाप जाति नभ सीता, व्याधि विबस जन मृग सबीता। देखिए सीता जी को फिर रथ पर चढ़ाकर रावण बड़ी उतावली के साथ चला, उसे भय खमना था, क्योंकि और कौन, अभी अभी एक जटायु आके इनको ये स्थिति कराए तो और आगे क्या होगा। सीता जी आकाश में विलाप करती हुई जा रही है, मानो कैसे व्याध के वश में पड़ी हुई, मतलब जाल में फंसी हुई कोई भयभीत हिरनी हो। गिरि पर बैठे कपिन्ह निहारी, कही हरि नाम दीन ही पट डारी, यही विधि सीतहि सो लई गयऊ, बन अशोक मह राखत भयऊ। ऐसे देखिए आगे, पर्वत पर बैठे हुए बंदरों को देखकर सीता जी ने हरि नाम लेकर वस्त्र डाल दिया। इस प्रकार वह सीता जी को ले गया और उन्हें अशोकवन में जा रखा। हारी पराखल बहु विधि भय अरु प्रीति दिखाई, तब अशोक पादप तर राखिसी जतन कराई। सीता जी को बहुत प्रकार से भय और प्रीति दिखलाकर जब वो दुष्ट हार गया, तब उन्हें यत्न करा के सब व्यवस्था ठीक करा के अशोक वृक्ष के नीचे रख दिया है। जे ही विधि कपट कुरंग संग धाई, चले श्री राम सो छवि सीता राखी उर रटति रहित हरिनाम। देखिए, जिस प्रकार कपट मृग के साथ प्रभु श्री रामचंद्र जी दौड़ चले थे, उसी छवि को हृदय में रखकर वे हरिनाम अर्थात राम नाम रटती रहती हैं। इसी पद, इस पद का और एक बार संक्षेप में मैं अर्थ बताना चाहता हूँ। सीता जी अत्यंत विलाप करने लगी, हा विश्व के अद्वितीय वीर प्रभु श्री रामचंद्र जी, आपने किस अपराध के कारण मुझ पर दया बुला दी। हे दुखों को हरा हरने वाले, मतलब सारे दुखों को नाश करने वाले, हे शरणागत को सुख देने वाले, हे रघुकुल शिरोमणि प्रभु श्री रामचंद्र जी, हे रघुकुल रूपी कमल के सूर्य, हाँ लक्ष्मण तुम्हारा कुछ दोष नहीं, मैंने जैसा क्रोध किया वैसा उसका फल पाया। सीता जी तरह तरह से विलाप कर रही है, हाय मेरे ऊपर असीम कृपा करने वाले मेरे परम स्नेही प्रभु अब दूर निकल आए हैं, मेरी यह विपत्ति प्रभु को कौन सुनावे। <clears throat> यज्ञ की हवि मतलब खीर को गधा खाना चाहता है। सीता जी का भारी विलाप सुनकर स्थावर जंगम मतलब जड़ चेतन वहाँ के सब प्राणी दुखी हो गए हैं। मार्ग में क्या हुआ, जैसे जटायु ने सीता जी की दुख कातर वाणी सुनकर पहचान लिया है कि ये रघुकुल श्रेष्ठ प्रभु श्री रामचंद्र जी की पत्नी है। उसने देखा कि नीच निशाचर रावण इन्हें लिया जा रहा है, जैसे कपिला गाय किसी म्लेच्छ के अधीन हो गई हो। तुरंत वो कहे, हे बेटी सीते, तू भय मत कर, मैं इस राक्षस का विनाश करूँगा। तब वो पक्षी क्रुद्ध होकर वैसे ही दौड़ा जैसे पर्वत की ओर वज्र छूटता हो। रे रे दुष्ट, खड़ा क्यों नहीं होता, निडर होकर चला जा रहा है, तूने मुझे नहीं पहचाना। यमराज के समान उसको आता हुआ देखकर रावण घूमकर मन ही मन अनुमान करने लगा है कि चाहे तो ये मैनाक पर्वत है या पक्षियों का राजा गरुड़, पर वो तो अपने स्वामी विष्णु सहित मेरे बल से परिचित है, तो गरुड़ तो आएंगे नहीं। कुछ पास आने पर मैंने पहचान लिया अरे यह तो बूढ़ा जटायु है जो मेरे हाथ रूपी तीर्थ में अपना शरीर छोड़ेंगे, आओ आओ कर। देखिए, यह सुनते ही जटायु बहुत वेग से दौड़ा और बोला, हे रावण, मेरी सिक्का और मेरी बात मान लो, जानकी जी को छोड़कर आराम से सकुशल घर पहुंच जाओ, नहीं है तो अनेक भुजाओं वाले ऐसा होगा कि क्या होगा, प्रभु श्री रामचंद्र जी के भयंकर क्रोधाग्नि में तेरा सारा कुल पतंग जैसे भस्म हो जाएंगे। योद्धा रावण से कुछ उत्तर देते नहीं बनता। तब जटायु और क्रोध करके दौड़ा और उसने रावण को बाल पकड़कर रथ से नीचे उतार लिया। रावण धरती पर गिर पड़ा। सीता जी को एक और अलग बिठाकर जटायु फिर लौटा और चोंचों से मार मार कर उसने रावण के शरीर को बिल्कुल इतना घायल कर डाला जिससे एक क्षण के लिए रावण मूर्छित हो गया। लेकिन तब झुंझलाए हुए रावण ने बहुत गुस्से में आकर अत्यंत भयानक तलवार निकाली और उससे जटायु के पंख काट डाले। प्रभु श्री रामचंद्र जी की अद्भुत लीला का स्मरण करते करते पक्षी जटायु पृथ्वी पर गिर पड़ा। फिर सीता जी को रथ पर चढ़ाकर रावण बड़ी अधीरता के साथ चला, क्योंकि वो कम भयभीत ना था और अभी जटायु से ही इतने हुआ है तो और कौन कौन आएंगे, क्या होगा। बहेलिया के वश में पड़ी हुई, जाल पे फंसी हुई भयभीत हिरनी की भांति विलाप करती हुई सीता जी आकाश मार्ग से जा रही थी। मार्ग में एक पर्वत पर बैठे हुए बंदरों को देखकर सीता जी ने हरि का नाम लेकर अपना वस्त्र डाल दिया। इस प्रकार रावण सीता जी को ले गया और उन्हें आका वहाँ अशोकवन में रखा था। जब वो दुष्ट रावण सीता जी को तरह तरह से भय भी दिखाया और प्रीति भी दिखलाकर अब सारी चीज़ों से हार गए, तब उसने यत्नपूर्वक उन्हें अशोक वृक्ष के नीचे रख दिया है। जिस रूप में प्रभु श्री रामचंद्र जी माया मृग के साथ दौड़ चले थे, उसी छवि को हृदय में धारण किए वे हरि नाम रटती रहती हैं सीता। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।